नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप। दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल मर्दाना ताकत का नुस्खा बताने जा रहा हूँ। दोस्तों है तो ये काफ़ी लंबा चौड़ा, इसे बनाने में टाइम लगेगा, मेहनत भी लगेगी, मगर दोस्तों ये वो नुस्खा बनने वाला है कि जो बंदा इस फार्मूले को लगातार खाएगा, यानी कि अगर आप इसे नामर्दी ख़त्म करने के लिए खा रहे हैं तो आप एक महीना खा के इसे बंद कर दें, नो टेंशन, आपकी नामर्दी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपके अंदर इतनी ज़्यादा सेक्स पावर हो जाए कि आपके आगे 10, 20, 30 जितनी भी आएँ कम पड़ जाएँ, तो अगर इस तरीके की आपको पावर चाहिए तो इसके लिए आपको इसे लगातार लेना होगा। और कुछ चीज़ें इसमें फिर आपको बंद कर देनी, कुछ चीज़ें आपको लगातार लेते रहना है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको दो तरीके की चीज़ें बताऊंगा। एक आपको मैं गोली बताऊंगा और एक बताऊंगा पाउडर। तो उस पाउडर को आपको सुबह शाम लेना है दूध के साथ, और जो गोली है वो भी आपको सुबह शाम दूध के साथ ही लेनी है खाना खाने के बाद। जो पाउडर आपको बताया जाएगा वो आप खाली पेट भी ले सकते हो और उसे आप दूध में उबाल के उसकी खीर बना के भी उसे यूज कर सकते हो। <clears throat> तो दोस्तों आते हैं फार्मूले पे। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ले लेना है 10 ग्राम अफीम का दूध। जो दोस्तों अफीम के डोडे में से दूध निकलता वो दूध आपको लेना है। आपको वैसे अफीम नहीं लेनी, मार्केट में जो होती है उसमें मिलावट की होती है। आपको खाली अफीम का दूध ले लेना है 10 ग्राम, शिलाजीत 10 ग्राम, अकरकरा ईरानी 10 ग्राम। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा आपको 100 पुटी लोहा भस्म 10 ग्राम, 100 पुटी अभ्रक भस्म 10 ग्राम, अंबर 10 ग्राम, सोना भस्म 10 ग्राम। और इसके अलावा आप इसमें <clears throat> भांग के बीज 10 ग्राम, धतूरे के शुद्ध किए हुए बीज 10 ग्राम, कुचला शुद्ध किया हुआ दोस्तों अच्छे तरीके से शुद्ध किया हुआ कुचला 10 ग्राम। और दोस्तों इसमें आपको 10 ग्राम लेना है शुद्ध किया हुआ शिंगरफ। दोस्तों शिंगरफ को शुद्ध कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो फार्मूला है इसमें स्पेशल तरीके से ही शुद्ध किया हुआ शिंगरफ चलेगा। शिंगरफ रूमी आप ले लें 10 ग्राम। उसके बाद आप उसे नींबू के रस में रख दें। नींबू का रस लगभग 200 ग्राम हो, 200 ग्राम नींबू के रस में आप उसे रख दें और 3 दिन बाद आप उसे निकालें, उसे आप गर्म पानी से धोएं। उसके बाद दोस्तों उसे आक के दूध में रख दें 3 दिन के लिए। उसके बाद उसमें से निकालें, गर्म पानी से धोएं और उसके बाद आपको गाय के दूध में रख देना 3 दिन के लिए।
उसके बाद उसमें से निकाल के गर्म पानी से धो के आपको बकरी के दूध में रख देना है। उसके बाद उसमें से निकालें, उसे धो के आप रख लें और अगर हो सके तो आप चार पाँच किलो दूध में उसे दोला जंत्र कर दें। उसके बाद दोस्तों ये आपका उच्च कोटि का शिंगरफ शुद्ध हो गया, बहुत ही स्पेशल तरीके का। <clears throat> इसे और शुद्ध करने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों एक मजबूत खरल में इसे डाल के, खरल दोस्तों ज़्यादा बड़ी ना हो, छोटी ही खरल हो, उसमें आप इसकी रगड़ाई करें। खाली 10 ग्राम जो ये आपकी डली है इसकी रगड़ाई आप करें तो बिल्कुल दोस्तों जब इसकी सारी चमक ख़त्म हो जाएगी, आमतौर पे दोस्तों ये लगभग आठ घंटे लगेंगे इसकी रगड़ाई में, आठ घंटे में चमक बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो उसके बाद दोस्तों जो हमारी ये बाकी चीज़ें हैं, बाकी चीज़ें जो मैंने बताई हैं, अफीम वगैरह, कुचला, भांग के बीज, शिलाजीत, ये सारी चीज़ें आप उसी खरल में डाल दें। आपने खरल में डाल दी, उनकी बढ़िया करके घुटाई करें अच्छे से, या अगर आप ग्राइंडर में उसे पीसना चाहते हैं तो ग्राइंडर में भी आप पीस सकते हैं, या ईमान दस्ते में दूसरी चीज़ों को पीस के जैसे भी आपकी सुविधा हो आप उसमें मिला लें। अब दोस्तों बड़ का दूध आपको उसमें डालना है, घुटाई करनी है और मटर के दाने के बराबर गोलियाँ बना लेनी है। दोस्तों मटर का दाना जो छोटा, आमतौर पे छोटा मटर का दाना होता है, या आप मान के चलें दो काली मिर्च के बराबर आप गोलियाँ बना लें। ये गोलियाँ आप बना के सुखा के इन्हें रख लें। इस पर अगर चांदी के वर्क चढ़ाना चाहें या सोने के वर्क चढ़ाना चाहें तो आप चढ़ा सकते हैं। <clears throat> अब दोस्तों ये तो आप रख दो अलग। अब आपको शतावर 100 ग्राम, सफ़ेद मूसली 100 ग्राम, सालम पंजा 100 ग्राम, सालम मिश्री 100 ग्राम, उटंगन बीज 100 ग्राम और 100 ग्राम आपको लेनी लेना है बिनौला, बिनौले की गिरी। ठीक है दोस्तों, अब आपको क्या करना है कि इसका आप पाउडर बना के रख लें। पाउडर बना के आपने रख लिया। अब इसे दोस्तों खाने का मैं आपको तरीका बताता हूँ। जब भी आपको सेक्स करना हो, अगर एक नॉर्मल बंदा इसे सेक्स टाइमिंग बढ़ाने के लिए यूज करता है तो इसकी एक गोली खाओ दोस्तों, सेक्स घंटों तक चलेगा, उत्तेजना भी आएगी और उत्तेजना भी आएगी और टाइमिंग भी बढ़ेगी। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, इसमें 10 ग्राम केसर और डालना है। 10 ग्राम केसर शायद मुझे लग रहा है मैंने बताया नहीं, मगर 10 ग्राम केसर भी इसमें डालना है। अब दोस्तों अगर आप नामर्दी के लिए इसे यूज कर रहे हो तो आप एक एक गोली सुबह शाम दूध के साथ ले सकते हैं।
इसके अलावा अगर आप सिर्फ मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए ही इसे यूज़ करना चाहते हैं, मतलब ये कि आप एक रात में चार चार पाँच पाँच बार सेक्स कर सको, डेली डेली इतना सेक्स कर सको, या कई कई लड़कियों के साथ आप सेक्स कर सको, तो आपको ये गोली लगातार लेनी है। लगातार आपको लेते रहना छः सात महीने लेते रहो, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं है। छः सात महीने आप लगातार लेते रहो और साथ में सेक्स भी आप करते रहो। बाकी अगर आप नामर्दी ख़त्म करने के लिए इसे लेते हैं तो आप सिर्फ एक महीने का परहेज करें, एक महीना आप सेक्स ना करें, नामर्दी ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों इसके अलावा जो हमारा पाउडर हमने बनाया है, इसकी आप सुबह शाम अगर दूध में उबाल के इसकी खीर बना के खाते हैं तो फिर तो सोने पे सुहागा है। और अगर आप खीर डेली नहीं बना सकते तो आप एक एक चम्मच सुबह शाम दूध के साथ लें, गोली लेने के बाद, गोली लेने के आप तुरंत बाद किसकी खीर खा सकते हैं या फिर पाउडर ही यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इतनी ज़्यादा ये मर्दाना ताकत देगा, थोड़ा ये फार्मूला महंगा तो है मगर मर्दाना ताकत आपको ऐसी देगा कि आपके आगे 10-20 जितनी आ जाएंगी उतनी कम पड़ जाएंगी। और टाइमिंग दोस्तों एक एक घंटा होगी, आम खास नॉर्मली टाइमिंग आपकी एक घंटा होगी अगर आप इसे लगातार यूज करते हैं तो। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने इसे छः महीने यूज़ कर लिया, छः सात महीने यूज़ कर लिया, तो उसके बाद आप ये गोलियां लेनी बंद कर दें। खाली जो जड़ी बूटियां मैंने बताई हैं उनकी खीर बना के आप दिन रात को सोते टाइम ये लगातार आप लेते रहें, लाइफ टाइम इसे लेते रहें, इसे तो आप अपनी डाइट में शामिल कर लें। तो ये दोस्तों आपको इतनी ज़्यादा ताकत देगी, कभी भी आपको थकान नहीं होगी, कभी कमज़ोरी नहीं होगी, कभी सेक्स पावर की कमी नहीं आएगी, कभी वीर्य की कमी नहीं होगी आपके शरीर में, कभी शुक्राणुओं की कमी नहीं होगी और कभी दोस्तों आपके शरीर के ऊपर से चमक ख़त्म नहीं होगी। इस तरीके का पावरफुल ये फार्मूला दोस्तों आपकी सेवा में मैंने पेश कर दिया है। तो इन चीज़ों को दोस्तों आप यूज करो, ये थोड़ी महंगी ज़रूर है मगर हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देने वाली हैं और शरीर को किसी तरह का नुकसान नहीं देंगी। जो आप ये लौंग, इलायची, जायफल और जी ये उल्टी सीधी चीज़ें आप हिसाब से ज़्यादा हैवी डोज आप इनकी ले रहे हो तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। आपके शरीर में गर्मी पैदा कर देगी। एक तो वैसे ही लोगों के शरीर में गर्मी बहुत ज़्यादा और फिर इस तरीके की चीज़ें खाने से और ज़्यादा गर्मी बढ़ जाती है। तो इन तरीके, इस तरीके की चीज़ों से बचें और फार्मूला वही यूज करें जो सक्सेस है, जो कामयाब है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे दूसरे चैनल SANDEEP AYURVEDA 2 को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।